बांग्लादेश से इस हिंदू शख्स को असम में मिली CAA के तहत पहली नागरिकता, गृह मंत्रालय ने जारी किया आदेश। CAA कानून के तहत नागरिकता पाने वाले पहले व्यक्ति का नाम दुलोन दास है। वह असम के सिलचर में रहते हैं। असम में रह रहे बांग्लादेश के एक हिंदू व्यक्ति को भारत की नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के तहत नागरिकता दी गई है। इसके साथ ही वह इस कानून के तहत नागरिकता पाने वाले पूर्वोत्तर के पहले व्यक्ति बन गए हैं। वह the fifth of June 1988 से असम में रह रहे हैं। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक उन्हें ट्यूसडे the thirteen of August को गृह मंत्रालय से एक ईमेल मिला, जिसमें कहा गया था कि the first of April 2022 को उनके आवेदन को भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 की धारा 6 बी के तहत मंजूरी दे दी गई है। इस कानून के तहत नागरिकता पाने वाले पहले व्यक्ति का नाम दुलोन दास है। वह असम के सिलचर में रहते हैं। भारत आने के बाद उन्होंने असम की एक महिला से विवाह किया था और उनके दो बच्चे हैं। भारत आने से पहले वह बांग्लादेश के सिलहट जिले के बोरोग्राम के निवासी थे। क्या है नागरिकता संशोधन कानून? नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019, the 11th of December 2019 में संसद में पारित किया गया था। इसका उद्देश्य पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश में धार्मिक उत्पीड़न की वजह से भारत आए हिंदुओं, सिखों, बौद्धों, जैनियों, पारसी और ईसाई अल्पसंख्यकों को भारतीय नागरिकता देना है। इसमें मुसलमानों को शामिल नहीं किया है। इस वजह से भी काफी विवाद हुआ था। इसी साल मार्च में केंद्रीय गृह मंत्री ने कहा था कि नागरिकता संशोधन कानून 2019 के प्रावधानों को लेकर अधिसूचना जारी होगी और इससे CAA 2019 के तहत योग्य कोई भी व्यक्ति भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन कर सकता है।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।